अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स तो आज हम पढ़ेंगे अबाउट chagas disease जिसे हम चागोमा डिजीज कहते हैं, जो कि हमारे पास ट्राइपेनोसोमा की ही एक टाइप है ट्राइपेनोसोमियासिस की ही एक टाइप है। तो आज हमने पढ़ना है कि किस तरह से chagas disease काज होती है with the help of tritomine bug उसका लाइफ साइकिल हम पढ़ेंगे। tritomine bug क्या है? ये हमारे पास एक बग है, जो कि बेसिकली क्या करता है, वो as a vector of Chagas disease काम करता है और वो उस पैरासाइट को कैरी करता है ह्यूमन टू ह्यूमन या फिर किसी भी रिजर्वायर होस्ट में। ठीक है? तो अब हम चलते हैं टुवर्ड the life cycle तो tritomine bug सबसे पहले क्या करता है? आता है ब्लड लेता है और ज़ाहिर सी बात है फीमेल tritomine bug ही आएगी और वो ब्लड लेगी। वो क्या करेगी? वो मेटासाइक्लिक ट्राइपोमेस्टिगोट्स को इंजेक्ट करेगी अपने फी, फीकल मटेरियल में। इधर बग आई उसने इसको किसिंग बग भी कहा जाता है tritomine bug को क्योंकि ये आता है और बिल्कुल चीक लोकेशन पे ये बाइट करता है। जब ये बाइट करता है तो उसी जगह पे ये फीसिस ड्रॉप कर देता है। तो बेसिकली इसके फीसिस में हमारे पास क्या होते हैं? मेटासाइक्लिक ट्राइपोमेस्टिगोट्स होते हैं। अब वो मेटासाइक्लिक ट्राइपोमेस्टिगोट्स है क्या चीज? ये हमारे पास बेसिकली ट्राइपेनोसोमा की एक टाइप है जो कि chagas disease काज करती है। उसका जो पैथोजेनिक फॉर्म है, ऐसा फॉर्म जो इन्फेक्टिव फॉर्म है, तो उसे हम मेटासाइक्लिक ट्राइपोमेस्टिगोट्स कहते हैं। ठीक है, अब क्योंकि फीकल मटेरियल में ये मौजूद है तो जख्म से वो अंदर चले जाएंगे। पहले क्या किया, tritomine bug आई, उसने ब्लड लिया, वहां होल किया, बोरो किया और उधर ही उसने फीकल मटेरियल को भी ड्रॉप किया। जब फीकल मटेरियल को ड्रॉप किया तो क्या हुआ कि उधर से वो पैरासाइट माइग्रेट कर गया, चला गया वाउंड में। अब हमारे पास अल्टरनेट्स होस्ट यानी वो या जिसको हम रिजर्वायर होस्ट कहते हैं, अगर वो मैन हुआ तो फिर हमारे पास एक लाइफ साइकिल होगा। ठीक है, लाइफ साइकिल में क्या होगा कि जो मेटासाइक्लिक ट्राइपोमेस्टिगोट्स हैं वो यहाँ पे जिधर बाइटिंग हुई है ना उधर से पेनिट्रेशन स्टार्ट करके तो सेल के अंदर डिवीजन स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, उधर ही सेल के अंदर मौजूद होंगे और ट्रांसफॉर्म हो जाएंगे एमेस्टिगोट में। पहले क्या थे? पहले थे हमारे पास ट्राइपोमेस्टिगोट जिसमें फ्लैजिलम मौजूद था। एमेस्टिगोट फॉर्म ऐसे फॉर्म्स है जिनमें फ्लैजिला मौजूद नहीं है। फिर ये एमेस्टिगोट क्या करते हैं, मल्टीप्लिकेशन शुरू कर देते हैं inside the infected cell binary fission के जरिए, यानी एक सेल दो में डिवाइड हुआ, फिर दो फर्दर दो में डिवाइड हुआ, सिंपल माइटोसिस का प्रोसेस होगा, बाइनरी फिजन होगी और एमेस्टिगोट्स पे डिवीजन शुरू कर देंगे। ठीक है, अब सेल के अंदर जो एमेस्टिगोट्स मौजूद है वो ट्राइपोमेस्टिगोट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि जो एमेस्टिगोट्स उनके पास फ्लैजिलम नहीं है, अगर उनके पास फ्लैजिला नहीं होगा, एक ही जगह पे मौजूद रहेंगे तो फिर वो माइग्रेट नहीं कर पाएंगे बाकी हेल्दी टिश्यूज में, तो इसलिए इनमें फ्लैजिलम अपेयर हो जाएगा, इनकी शेप जरा सी चेंज हो जाएगी और ये फिर जाएंगे बाकी सेल्स को इन्फेक्ट करेंगे। अब क्या हुआ कि जो इन्फेक्टेड सेल था, क्योंकि ट्राइपोमेस्टिगोट्स तो बन चुके हैं, वो सेल बर्स्ट हो जाएगा और ट्राइपोमेस्टिगोट्स उधर से निकल के आएगा और ब्लड में फैल जाएगा। और जब भी पैरासाइट ब्लड में आता है इसको हम कहते हैं पैरासिटीमिया। देखिए पैरा लिया गया है पैरासाइट से, emia from blood, when there is a parasite inside blood तो इसको हम पैरासिटीमिया कहते हैं, ठीक है। अब क्या होता है, अब दो तरह से काम हो सकते हैं, कोई और tritomine bug आएगी तो यहाँ से ब्लड मील लेगी, क्योंकि ब्लड में हमारे पास क्या मौजूद है, ट्राइपोमेस्टिगोट्स मौजूद है, ठीक है, तो वो उसकी बॉडी में चले जाएंगे। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि जो ट्राइपोमेस्टिगोट है ये अपने फ्लैजिलम को दोबारा लॉस करते हैं, एमेस्टिगोट में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये फिर यूट्यूब इसके रेटिकुलोट्रॉपिक और मायोट्रॉपिक स्ट्रेन्स होती है, यानी मसल्स वगैरह में और बाकी टिश्यूज में ये फिर माइग्रेट कर जाते हैं, ठीक है। अच्छा, जिधर इसने बाइटिंग की है ना उस जगह पे स्वेलिंग होगी, क्योंकि जिधर भी पैरासाइट है, कोई इन्फेक्शन है, जब उनका नंबर बढ़ता है उस जगह पे स्वेलिंग काज होती है, ठीक है। और अब सिक्रीशन भी कुछ केमिकल्स की करते हैं पैरासाइट, उसकी वजह से जो स्वेलिंग हो जाएगी फेशियल एरिया पे, जैसे कॉमनली आपको मॉस्किटो बाइट करते हैं उधर स्वेलिंग होती है, तो इसी तरह in case of tritomine bug भी स्वेलिंग होगी, उस स्वेलिंग को, उस एरिया को हम कहते हैं चागोमा, ठीक है, इसीलिए इसको chagas disease भी कहा जाता है। अच्छा, ये तो केस हो गया कि इन केस अगर वो बॉडी में मौजूद है, एमेस्टिगोट में कन्वर्ट हो गए तो बाकी मसल्स वगैरह में जाएंगे, बाकी टिश्यूज को इन्फेक्ट करेंगे। अब इन केस अगर कोई इसका जो वेक्टर है tritomine bug आए और उसने ब्लड मील लिया, तो क्योंकि ब्लड में हमारे पास ट्राइपोमेस्टिगोट्स मौजूद है, ठीक है, तो ट्राइपोमेस्टिगोट जाएंगे, उसके आपको पता होगा कि फ्लाई के बॉडी के तीन पार्ट्स होते हैं, गट के, सॉरी फ्लाई की बॉडी के भी तीन पार्ट्स होते हैं, इंसेक्ट के, और उसके गट के भी तीन पार्ट होते हैं। तो fore gut, mid gut, hind gut, ये तीनों उसके गट के पोर्शंस हैं, ठीक है। तो क्या होगा कि सबसे पहले उसने लिया जो tritomine bug था वो ट्राइपोमेस्टिगोट फॉर्म में है, वो कन्वर्ट हो जाएगा उसके फोर गट से, वो जाएगा मिड गट में, और मिड गट में वो कन्वर्ट हो जाएगा एपीमेस्टिगोट में, ठीक है। फिर एपीमेस्टिगोट जाएंगे हाइंड गट में। अब हाइंड गट में क्या होगा कि ये हमारे पास दोबारा से ये जो ट्राइपोमेस्टिगोट्स है वो मेटासाइक्लिक ट्राइपोमेस्टिगोट्स में कन्वर्ट हो जाएंगे और वहां multiplication inside the hind gut शुरू कर देंगे। अब हाइंड गट के बाद इसने थ्रू फीकल मटेरियल एक्सक्रीट होना, इधर से आगे जाएगा, तो फिर यही मेटासाइक्लिक ट्राइपोमेस्टिगोट इसी वजह से अपने फीकल मटेरियल के साथ रिलीज करते हैं, क्योंकि ये इसके हाइंड गट में मौजूद है, ठीक है। अब मॉस्किटो वगैरह जो हो गए तो वो अपने माउथ से इंजेक्ट करते हैं क्योंकि उनके सलाइवा में पैरासाइट मौजूद होता है, लेकिन tritomine bug के हाइंड गट में मेटासाइक्लिक ट्राइपोमेस्टिगोट्स होंगे जो कि basically infective stage of parasite है, ठीक है। तो इसी वजह से उसके फीकल मटेरियल से, अब अगर इन्होंने दोबारा से किसी को बाइट किया, ह्यूमन को या किसी भी होस्ट को, ठीक है, तो क्या होगा कि दोबारा से इन्फेक्शन होगा और दोबारा से life cycle continue होगा। अब अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट्स में ड्रॉप करें, I will give you the answer.
आई होप कि आपको समझ आ गई होगी, कहीं पे कोई कंफ्यूजन हो, समझना ही हो तो पूछ सकते हैं। Thank you so much, stay blessed, अल्लाह हाफिज़।